Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं Radha rani के लिए Shrug बनाकर लेके आई हूँ और Shrug को 9 एंड 10 इंच Radha rani के लिए बनाकर तैयार किया गया है और Shrug के नीचे लहंगे को बनाकर तैयार किया गया है। ऐसे Part 1 में आपको Radha rani के Shrug की वीडियो मिलेगी और Part 2 में आपको Radha rani के लहंगे की वीडियो मिलेगी। और इसको कैसे डालेंगे, ऐसे Shrug के नीचे पहले लहंगे को डाला जाएगा Radha rani को, उसके ऊपर Shrug को ऐसे किया जाएगा और इस तरीके से डाला जाएगा। मैं आपको एक पिक दिखा रही हूँ, सेम उसी तरीके से मैंने इस Shrug को बनाकर तैयार किया। चलिए आइए Shrug एंड लहंगा बनाना स्टार्ट करते हैं। Radha rani की ड्रेस बनाने के लिए 2 colour red and yellow colour लेने के बाद ड्रेस को कंप्लीट करेंगे। रेड कलर से नीचे का लहंगा बनाकर तैयार करेंगे और येलो कलर से Radha rani का Shrug बनाकर तैयार करेंगे। इन दोनों कलर को नीचे की साइड मैं दोनों को अटैच भी करूंगी। तो सबसे पहले मैं Radha rani की चोली को तैयार कर लेते हैं। Shrug बनाने के लिए सबसे पहले चोली यानी ब्लाउज को बनाकर तैयार करेंगे और ब्लाउज की वीडियो मैं पिछली ड्रेस में डाल चुकी हूँ और इससे आगे मैं Shrug बनाना स्टार्ट करती हूँ। बाजू मैं बाद में बनाऊँगी क्योंकि फुल बाजू ही रखेंगे इसकी भी। तो इससे आगे मैं आगे का पैटर्न तैयार कर लेती हूँ और येलो कलर को ही लेने के बाद ड्रेस को तैयार करेंगे और नीचे की साइड रेड कलर को अटैच करेंगे। तो इसमें आगे का पैटर्न तैयार कर लेते हैं। डिज़ाइन शुरू करने के लिए सबसे आगे 3 चेन बनाई और इसी चेन के अंदर 4 डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी 2 डबल क्रोशिया बनाने के बाद 2 डबल क्रोशिया और आगे बनाएंगे। 1 चेन, 1 चेन के बाद 2 चेन को स्किप करेंगे, थर्ड चेन के अंदर 4 डबल क्रोशिया, फिर 2 चेन को स्किप करेंगे, थर्ड चेन के अंदर 4 डबल क्रोशिया, फिर 2 चेन को स्किप करेंगे, थर्ड चेन के अंदर 4 डबल क्रोशिया। तो इसी तरीके से मैं इस राउंड को कंप्लीट कर लेती हूँ और इसके नीचे भी मैं सेम ही सेम ही चार चार डबल क्रोशिया के साथ राउंड को कंप्लीट करूँगी। 2 राउंड को सेम ही चार चार डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करने के बाद आगे का थर्ड राउंड की तरफ आई और बीच में आई 4 डबल क्रोशिया के बीच में 3 चेन बनाने के बाद इसी चेन के अंदर डबल क्रोशिया और इसी चेन के अंदर डबल क्रोशिया। तो ये थ्री डबल क्रोशिया बनाने के बाद थ्री डबल क्रोशिया और आगे बनाएंगे, यानी नीचे मैंने फोर डबल क्रोशिया बनाए तो ऊपर सिक्स डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर वन चेन और फिर मैं फोर डबल क्रोशिया के बीच में आऊँगी और यहाँ पर मैं सिक्स डबल क्रोशिया बनाऊँगी। Two three four five and six, फिर वन चेन आगे फोर डबल क्रोशिया के बीच में आएंगे और सिक्स डबल क्रोशिया बनाएंगे। Two three four five and six. Six double crochet बनाने के बाद फिर वन चेन बनाएंगे और सिक्स डबल क्रोशिया के साथ इस राउंड को कंप्लीट करेंगे और इसे आगे एक राउंड को और सेम ही सिक्स सिक्स डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करेंगे। टू राउंड को फोर फोर डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करने के बाद आगे three round six six double crochet के साथ कंप्लीट किए तो ये ऐसे घेर बनता चला जाएगा। तो आगे का मैं राउंड स्टार्ट करती हूँ। अब आगे मैं सिक्स राउंड की तरफ आई और सिक्स डबल क्रोशिया बनाए मैंने, थ्री इधर और थ्री इधर करेंगे बीच में। बीच में मैं फोर डबल क्रोशिया बनाऊंगी और टू डबल क्रोशिया के इस साइड बनाऊंगी। तो डबल क्रोशिया के ऊपर आई मैं और थ्री चेन बनाई और फिर आगे डबल क्रोशिया के ऊपर आई और डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाया और फिर मैं बीच में आई और बीच में आने के बाद फोर डबल क्रोशिया बनाएंगे, two three and four. Four double crochet बनाने के बाद आगे डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया और फिर आगे डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया। नीचे कितने मेरे सिक्स डबल क्रोशिया हैं तो ऊपर एट डबल क्रोशिया बनाने के बाद आगे का पैटर्न तैयार करेंगे। और यहाँ पर मैंने एट डबल क्रोशिया अगर मैं बीच में डालती तो यहाँ पर नहीं बन पाते, इसलिए मैंने आसपास डबल क्रोशिया को बनाना शुरू किया। फिर आगे वन चेन बनाएंगे और फिर सिक्स डबल क्रोशिया के बीच में आएंगे और इससे पहले टू डबल क्रोशिया के ऊपर टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया, आगे दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर दूसरा डबल क्रोशिया और फिर मैं बीच में आऊँगी और यहाँ पर मैं फोर डबल क्रोशिया बनाऊँगी, two three and four. Four double crochet बनाने के बाद फिर मैं डबल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशे आऊँ बनाऊंगी और फिर आगे डबल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर आगे वन चेन और फिर ऐसी सिक्स डबल क्रोशे के बीच में आऊँगी और इससे पहले मैं टू डबल क्रोशे के ऊपर टू डबल क्रोशे बनाऊंगी, वन एंड टू, और फिर मैं बीच में आई और यहाँ पर six double cro sorry four double crochet बनाएंगे, two three and four. Four double crochet बनाने के बाद आगे डबल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशिया, आगे डबल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर चेन। तो आगे ये total one two three four five six seven eight, eight double crochet के साथ आगे के टू राउंड को यानी वन एक इसके ऊपर टू राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। टू राउंड को एट एट डबल क्रोशे के साथ कंप्लीट किया और आगे आगे राउंड की तरफ आई और ये मैंने स्टार्टिंग में टेन डबल क्रोशे बनाए। तो ये कैसे बनाए, यहाँ पर एट डबल क्रोशे है, फोर डबल क्रोशे के बीच में आएंगे, यहाँ पर चार डबल क्रोशे बनाएंगे, मगर इससे पहले तीन डबल क्रोशे और बनाएंगे। तो यहाँ से कैसे करेंगे, तीन डबल क्रोशे के ऊपर तीन डबल क्रोशे बनाएंगे, one two three. Three double crochet बनाने के बाद फोर डबल क्रोशे बीच में बनाएंगे, one two and three, one chain बनाएंगे। फिर आगे एक डबल क्रोशे छोड़ने के बाद आगे वाले डबल क्रोशे के बीच में आए और डबल क्रोशिया बनाया, फिर आगे डबल क्रोशिया, फिर आगे डबल क्रोशिया और फिर इसके बीच में आए और डबल क्रोशिया बनाएंगे, one three four. Four double crochet बनाने के बाद आगे फिर डबल क्रोशिया, आगे फिर डबल क्रोशिया और आगे फिर डबल क्रोशिया। तो ये टेन डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर आगे चेन बनाएंगे और सेम ही आगे का पैटर्न रहेगा। और इस टेन टेन डबल क्रोशिया के साथ मैं थ्री राउंड को कंप्लीट कर लेती हूँ। आगे राउंड ट्वेल्व डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करेंगे और इससे आगे भी मैं ट्वेल्व डबल क्रोशिया के साथ ही कंप्लीट करूँगी। इससे आगे मैं ट्वेल्व डबल क्रोशिया के आगे नहीं बढ़ाऊंगी, इतना ही रहने देंगे। अगर ज़्यादा बढ़ा लिया तो घेर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए मैं बारह बारह डबल क्रोशिया के साथ ही आगे के राउंड कंप्लीट करती हूँ और नीचे का लास्ट में बॉर्डर बनाएंगे।
यहाँ से थ्री राउंड बारह बारह डबल क्रोशिया के साथ चलाने के बाद आगे रेड कलर के धागे को अटैच किया और इसमें भी मैंने बारह डबल क्रोशिया के साथ ही राउंड को कंप्लीट किया। आगे फिर क्या करूँगी मैं, येलो कलर के धागे को अटैच किया और अटैच करने के बाद यहाँ पर मैं बारह के डबल क्रोशिया तेरह करूँगी, यानी एक ही डबल क्रोशिया बढ़ाऊँगी। तो इसको कैसे करेंगे, वन टू डबल क्रोशिया छोड़ने के बाद थर्ड डबल क्रोशिया में थ्री चेन बनाई और आगे डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया एंड फिर डबल क्रोशिया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, सिक्स डबल क्रोशिया इस तरफ रहेंगे और सिक्स इस तरफ रहेंगे और बीच में आएंगे। तो बीच में आने के बाद यहाँ पर मैं फोर डबल क्रोशिया बना रही हूँ अभी तक और फोर के यहाँ पर फाइव डबल क्रोशिया बनाऊँगी। Two three four five, five double crochet बनाने के बाद फिर आगे चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ। टू थ्री फोर, नीचे फोर राउंड को बारह बारह डबल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करने के बाद आगे येलो कलर के धागे को अटैच किया और इसमें मैंने बारह के ऊपर तेरह डबल क्रोशिया बनाए, यानी यहाँ पर चार डबल क्रोशिया की बजाय मैंने पांच डबल क्रोशिया बनाकर तैयार किए, क्योंकि यहाँ पर मेरे को घेर बहुत ही ज़्यादा नहीं चाहिएगा, इसलिए मैं एक एक डबल क्रोशिया ही बनाऊंगी, वन वन डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो ये कैसे सभी चेन के ऊपर वन वन डबल क्रोशिया बनाते हुए आ जाते हैं। डबल क्रोशिया यानी तेरह चेन के ऊपर तेरह डबल क्रोशिया बनाकर तैयार करेंगे। फोर डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे, यहाँ पर भी डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। यहाँ मैंने लास्ट वाले राउंड में फाइव डबल क्रोशिया बनाकर तैयार किए थे, तो फाइव के ऊपर फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। आगे फिर चेन के ऊपर डबल क्रोशिया, आगे फिर चेन के ऊपर डबल क्रोशिया, आगे फिर चेन के ऊपर डबल क्रोशिया और आगे फिर चेन के ऊपर डबल क्रोशिया। ऐसे बनाने के बाद यहाँ पर मैंने सभी राउंड में चेन बनाई, तो यहाँ पर चेन नहीं बनाई जाएगी, इसको चेन को आउट करेंगे और फिर आगे आए चेन के ऊपर डबल क्रोशिया, चेन के ऊपर डबल क्रोशिया यानी डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया और फिर आगे डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर आगे डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, ऐसे ही सेम ही बना लेते हैं। रेड कलर के तेरह तेरह डबल क्रोशिया के साथ राउंड को कंप्लीट करने के बाद इसके बाद एक राउंड और मैं सेम ही रेड कलर के धागे से चलाऊंगी और तेरह तेरह डबल क्रोशिया के साथ। और यहाँ से यहाँ तक मेरे को लहंगे की लेंथ साढ़े आठ इंच की कंप्लीट चाहिएगी, तो साढ़े आठ इंच में एक राउंड और चलाने के बाद लंबाई कंप्लीट रहेगी। उसके बाद मैं धागे को कट करूँगी। श्रग की बाजू भी बनाएंगे और यहाँ बाजू के लिए कैसे करेंगे, यहाँ से डबल क्रोशिया यानी टू चेन उठाएंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे और सभी चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए आएंगे और इस राउंड को सेम ही चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद सेकंड राउंड में मैं डबल क्रोशिया बनाती हुई आऊँगी और यहाँ पर एक डबल क्रोशिया माइनस करूँगी यानी टू का वन बनाऊँगी और ऐसे ही आगे के राउंड को टू का वन बनाऊँगी। ऐसे करते करते मैं फाइव राउंड, फाइव या सिक्स राउंड चला लेती हूँ।